ये है आरजे मीडिया और आप देख रहे हैं यूज अभी अभी ख़बर तहकिकात हकिकाद हारंपो वीगत बारा अक्टूबर को देवर में भाचपा नेता धारा सिंगोली मार कर हत्या के बाद मेरा जोन के एरडीजी प्रशान्त कुमान ने किया खुलासा गटना को अंजाम देने वाले दो अभी युगतों को पुलिस ने किया गिरफता बदमाशली बाचपन नेता धारा सिंग की हत्या ठेका निरस्त करने को लेकर की थी पुक्त घटना का खुलास करते हुए एरडीजी मीरड प्रशान्त कुमान ने बताया कि सहरन को पुलिस ने घटना को अंजाम देने वाले दो शातिर अभी युगतों कवरपाल वैर रविंदर पूत्रगंड सत्यापाल निवास्ति ग्राम मत्थुरा ठाना चर्थावर मु कि रेल्वे रंखंडी रेल्वे फाटक के पास मोटरसाइकल सवार दो बदमाशों ने गोली मार दी थी जिसके बाद से उनकी मिर्त्यु हो गई थी इस संबन्द में उनके भतीजे मनोच कुमार ने एक अभी योग पंजिक्रित कराया था क्योंकि बनाम अग्यार था आप सबको मालूम है कि जो मिर्तक धारा सिंग है वो एक राजियतिक पार्टी के सदस्षिक के रूप में सभासत भी थे देवबंद के और देवबंद के बगल की कंस्ट्यूएंसी में चुनाव भी होने वाला था इस सभी तीजों को संबेदिन शीलता को देखते हुए इस पर विशेष्टी में लगाई गई थी यह ब्लाइंड केस था और काफी अथक प्रयास के बाद दो बदमाश इसमें से पकड़े गए और उनके पास से हत्या में प्रयुक्त मोटर साइकिल और जो पिस्टल जिससे की गोली मारी गई थी वो भी बरामद हुई है एक तमंचा भी बरामद हुआ है और यह दोनों अभ्युक्त सगे भाई हैं कमरपाल और रविंदर यह ग्राम मतुरा थाना चर्थावल मुझफवर नगर के निवासी हैं जो हत्या का मोटीव है वो जो गन्ना मिल है इसमें जो ढुलाई का काम होता था उसके ठेके को लेके विवाद था 2016 में जो अभ्यूक्त हैं उन लोगों ने वो अपने गाउं से त्रिवेणी शुगर मिल के लिए जो गन्ना ढुलाई होती है उसका ठेका लिया था इनका कहना है कि जो मिर्तक धारा सिंग है उन्होंने इसे कैंसिल करा दिया और ये कहा कि हम तुम्हें कहीं भी गन्ना ढुलाई का काम नहीं करने देंगे और चुकि ये खुद वहां मिल में कारेरत हैं तो ये अपने किसी न किसी रिस्दार के नाम पर ठेका लेते थे और अन्न किसी को नहीं लेने देते थे जिसके कारण रंजिश में इन लोगों ने इनकी हत्या की और जो 2016 का जब ठेका निरस्थ हुआ था तो इसमें काफी इनको आर्थिक हानी भी पहुंची थी जो पूस्ताच हुई है उससे यही मोटिफ सामने आये हैं अब पूरे केस का परदाफाश हो गया है और इनको जुडिशल रिमांड के लिए भेजा जा रहा है यह लगातार कहीं भी यह पर्यास करते थे ठेका लेने का तो इनका कहना है कि धारा से इंग हमें नहीं लेने देते थे यह सर कब से प्लामिंग किया हुआ हुआ है 2018 से यह लास सीजन से यह लोग कर रहे थे और चुकि यह इनका मानना था कि यह सभासद है और अरतमान में जो रूलिंग पार्टी है उससे जिड़ग हुआ है इनके बहुत सारे अपने अप्रिहंशन भी थे जो गलत भी हो सकते हैं इनको यह कन्विंस हो गय थे कि इनके आर इसके कारणी लोगों ने ऐसे काम किया और फुटेज जो हम लोगों ने काफी सर्कुलेट भी किया था पूरे जोन में हम लोगों ने हरे एक ठाने में हरे जेल में भी इसकी पूश्ता चाहिए तो बहुत अक्टिव क्रिमिनल्स नहीं थे इसलिए कुछ ज्यादा टाइम ल लोग भी संतुस्थ हैं और यह जो रंजिश है वो चीजें भी तस्दीक हो रहे हैं जो पूस्ता चो बताया गया है कि दस तारिख को भी एक बार यह लोग प्रयास किये थे और दिल सक्सेस्वल नहीं हो पाये तो वह बारा को लोगों ने अगटना किया था इनाम दिया जा इनाम दिया जागा रेकमेंड किया जाएगा डीजी साब को क्योंकि यह बहुत संस्टिक देश था हमारे लिए और चुनोती पूर्ण केस भी था और इसको लिए के एसेसपी वहां लगतार कैम भी करते रहे ताकि महाल भी गड़े और इसे जातिकत समस्या भी हो सकती थी बहुत तरह के संभावनाय थी चुनोती को स्विकार करते हुए सारन पर पूलिस ना बहुत अच्छा कार किया है और चुकि मैं आज यहां नूडल आफसर भी हूँ य दा रहा था तो ऐसा चांस है कि आज ही जो है इस केस का परदाफाश भी हुआ है अपनी तरफ से भी मैं बहुत बढ़ाई देता हूं यहां के टीम को जिन्होंने बहुत ही रिकॉर्ड समय में और बहुत ही अच्छी तरीके से इस केस को पुले हुँ यह है आर जे मीडिया और आप देख रहे हैं यूज अभी अभी खबर तहकिकात हकिकत